स्टार प्लस की मोस्ट पॉपुलर सीरियल ghum hai kisikeypyaarmeiin इस वक्त खूब ड्रामा देखने को मिल रहा है। ईशान ने सवि से शादी तो कर ली है ली है, लेकिन उसके घर में कोई उसे बहू मानने के लिए तैयार ही नहीं है। अक्का साहेब और यशवंत राव अभी भी रीवा को ही बहू मानते हैं। अक्का साहेब सवि से इतना चिढ़ जाती हैं कि वो उसके कॉलेज जाने पर भी पाबंदी लगा देते हैं, लेकिन ईशान उनके इस फैसले के खिलाफ खड़ा हो जाता है। वो कहता है कि सवि कॉलेज जाएगी और अपनी पढ़ाई को जारी रखेगी। इस बात को सुनकर सभी को होश उड़ जाते हैं। इसके बाद ईशान जैसे कि कमरे में जाता है, सवि उस पर चिल्लाना शुरू कर देती है। वो कहती है कि आपने मेरा साथ नहीं दिया, जब अक्का साहेब मुझे कॉलेज जाने से मना कर रही थी उस वक्त मैंने आपकी तरफ देखा, लेकिन आपने कुछ नहीं बोला। इस पर ईशान ने कहा कि तुम कुछ वक्त शांत नहीं रह सकती हो क्या? मैं इसलिए मौली बांधकर तुम्हारा गुरु नहीं बना था कि तुम्हारे ही सपनों का गला घोंट दूं, बल्कि मैं उसे पूरा करने में तुम्हारे साथ दूंगा। बस तुम रिसेप्शन होने तक कॉलेज मत जाओ। ये सुनकर सवि कहती है कि मैं एक दिन भी कॉलेज जाना बंद नहीं करूंगी, इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। ये सुनते ही ईशान काफ़ी परेशान हो जाता है। ईशान परेशान होकर नीचे जाता है तो वहाँ उसे रीवा मिलती है। वो रीवा से कहता है कि तुमने इस्तीफा क्यों दिया? तुम मेरे लिए इस कॉलेज में पढ़ाने आई थी। उस वक्त तुम्हें विदेश में पढ़ाने का इतना अच्छा मौका मिला था, लेकिन तुमने मना कर दिया सिर्फ मेरी वजह से। तुमने इतने बलिदान दिए, लेकिन मैंने तुम्हारे साथ। इसके बाद ईशान रीवा को अपनी और सवि की शादी का सच भी बताता है। वो कहता है कि सवि जल्द ही अपने घर वापस चली जाएगी। वो बस अपनी हिरनी ताई के ठीक होने का इंतजार कर रही है। जिस वो पूरी तरह से ठीक हो जाएंगी वो यहाँ से चली जाएगी। रीवा कहती है, ये सब मुझे क्यों बता रहे हो, घर वालों को बताओ। वो कहता है कि ये सब जानकर सब उसका जीना और भी मुश्किल कर देंगे, तुम पर भरोसा है इसलिए बताया। रीवा पूछती है कि रिश्ते से बताया। इस पर ईशान ने कहा दोस्ती के रिश्ते से। रीवा कहती है सिर्फ दोस्ती का रिश्ता। ईशान इस सवाल को टाल देता है।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।